नमस्कार, आप देख रहे हैं Jago Hindustan. जेवर एयरपोर्ट और दिल्ली एनसीआर से जुड़ी बड़ी खबर है। अब जेवर एयरपोर्ट से फरीदाबाद के बल्लभगढ़ तक रैपिड मेट्रो चलाए जाने की तैयारी की जा रही है। यह रैपिड मेट्रो सराय काले खां से और गुड़गांव से भी जेवर एयरपोर्ट को जोड़ेगी। क्या कर रहा है फरीदाबाद महानगर विकास प्राधिकरण, इसकी तैयारी क्या है, पूरा अपडेट कहां होंगे इस रैपिड मेट्रो के स्टेशन और क्या है पूरा अपडेट, आइए देखें पूरी रिपोर्ट। Jago Hindustan.
नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जेवर को अब हरियाणा के बल्लभगढ़ से रैपिड मेट्रो से जोड़ने की तैयारी शुरू कर दी गई है। बल्लभगढ़ के अलावा दिल्ली के सराय काले खां और गुरुग्राम के इफ्को चौक से भी बाटा चौक के बरास्ते बल्लभगढ़, साहूपुरा और जेवर एयरपोर्ट को डायरेक्ट कनेक्टिविटी देने की तैयारी शुरू कर दी गई है। स्क्रीन पर यह संभावित रेलवे स्टेशन और रेलवे ट्रैक का खाका आप देख रहे हैं। इस मैप के मुताबिक दिल्ली के सराय काले खां से नोएडा, फरीदाबाद, बाटा चौक, इफ्को चौक और बल्लभगढ़ तक पहले से ही मेट्रो ट्रैक की सुविधा है। इसी मेट्रो के ट्रैक से बल्लभगढ़ के बरास्ते साहूपुरा होते हुए जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक रैपिड मेट्रो दौड़ाने की तैयारी की जा रही है। जेवर एयरपोर्ट तक रैपिड मेट्रो चलाने की परियोजना पर फरीदाबाद महानगर विकास प्राधिकरण काम कर रहा है। मास्टर प्लान 2041 में इसका खाका तैयार किया जाना है। फरीदाबाद महानगर विकास प्राधिकरण के मुख्य जिला नगर योजनाकार सुधीर सिंह चौहान के मुताबिक मास्टर प्लान 2041 को तैयार करने की जिम्मेदारी एफएमडीए को सौंपी गई है। इसमें दिल्ली नोएडा के जेवर एयरपोर्ट और गुरुग्राम के बीच रैपिड मेट्रो चलाने का काम किया जाएगा ताकि मजबूत कनेक्टिविटी तैयार हो सके। इसकी कार्ययोजना बनेगी, इससे लाखों लोगों को आने जाने में सहूलियत होगी। उधर फरीदाबाद को जेवर एयरपोर्ट से जोड़ने के लिए सेक्टर पैंसठ में ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे का निर्माण किया जा रहा है। 30 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे के बनने से बल्लभगढ़ से सीधे एयरपोर्ट जुड़ जाएगा। बाईपास रोड पर डीएनडी केएमपी एक्सप्रेसवे के लिंक रोड का निर्माण कार्य भी अंतिम चरण में चल रहा है। एक्सप्रेसवे का यह लिंक रोड सेक्टर पैंसठ से शुरू होकर दिल्ली के सराय काले खां के पहले डीएनडी तक बनाया जा रहा है। एफएमडीए की परियोजना के अनुसार उपरोक्त दोनों एक्सप्रेसवे के साथ रैपिड मेट्रो का ट्रैक बिछाया जाएगा। फरीदाबाद से सटे ग्रेटर फरीदाबाद के पास गुजर रहे DND KMP expressway link road के साथ रैपिड मेट्रो के स्टेशन बनेंगे, जिससे ग्रेटर फरीदाबाद के विकास को एक नई रफ्तार मिलेगी।
गुरुग्राम के राजीव चौक की तर्ज पर बल्लभगढ़ मेट्रो स्टेशन जंक्शन बनाया जाएगा। यहां से जेवर एयरपोर्ट, दिल्ली सराय काले खां और गुरुग्राम के लिए आसानी से रैपिड मेट्रो उपलब्ध रहेंगी। दिल्ली मेरठ रूट पर चलने वाली रैपिड ट्रेन के लिए सराय काले खां में स्टेशन बनाया गया है। यहीं से फरीदाबाद बाईपास पर बन रहे डीएनडी केएमपी एक्सप्रेसवे की लिंक रोड जुड़ रही है। एफएमडीए के अधिकारियों के अनुसार एक्सप्रेसवे के साथ साथ रैपिड मेट्रो शाहपुरा तक पहुंचेगी। वहां से बल्लभगढ़ मेट्रो स्टेशन से इसे जोड़ा जाएगा। शाहपुरा में रैपिड मेट्रो ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के साथ जेवर एयरपोर्ट को जोड़ेगी। तीसरा रूट बाटा मेट्रो स्टेशन से फरीदाबाद गुरुग्राम राज्य हाईवे होते हुए गुरुग्राम तक निकाला जाएगा। गुरुग्राम फरीदाबाद के बीच पहले से ही मेट्रो चलाने की परियोजना पर काफ़ी काम हो चुका है। उधर यूपी और हरियाणा के लोगों के लिए एक खुशखबर ये है कि जेवर ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे पर अब मोहना के पास इंटरचेंज को मंजूरी मिल गई है। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के साथ बुधवार को दिल्ली में हुई बैठक में यह निर्णय ले लिया गया। इससे यमुना के आसपास के हरियाणा और यूपी के कई दर्जन गांव के किसानों को काफ़ी राहत मिलेगी। काफ़ी दिनों से हरियाणा के किसान जेवर ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे पर मोहना के पास इंटरचेंज बनाने के लिए धरना प्रदर्शन और आंदोलन कर रहे थे। ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे और रैपिड मेट्रो के संबंध में जो भी अपडेट होगा दोस्तों, हम लगातार आपको उपलब्ध कराएंगे।
दोस्तों, लगातार हम आपको जेवर एयरपोर्ट, यमुना विकास प्राधिकरण और एनसीआर के डेवलपमेंट की खबरें दिखा रहे हैं, आगे भी दिखाते रहेंगे। नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं और दोस्तों इस वीडियो का लिंक भी अपने साथियों में जरूर शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों को मिलती रहे निष्पक्ष खबर, खुली पड़ताल सतीश शर्मा जाफराबादी के साथ। Jago Hindustan, नमस्कार।